आज हम बनाएंगे मावा मलाई कप केक्स। तो आप देख रहे हैं कि कितने क्यूट लग रहे हैं ये देखने में। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। इसमें आपको केक, इंडियन मिठाई और साथ में rabri तीनों का एक बहुत ही यूनिक सा कॉम्बिनेशन मिलेगा जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और आज की इस रेसिपी में instant khoya यानी कि मावा आप कैसे बना सकते हैं उसकी रेसिपी भी मैं शेयर करूँगी। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपना instant mawa यानी कि खोआ बनाएंगे। तो एक पैन में लेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी, आप चाहे तो बटर भी ले सकते हैं। इसे थोड़ा गर्म करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध और साथ में मैं इसमें दो बड़े चम्मच दूध की मलाई भी ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो क्रीम डाल सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसे इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे ताकि जो दूध और घी है ये आपस में मिक्स हो जाए और इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो दूध अब थोड़ा गर्म हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और इसमें डालेंगे एक कप मिल्क पाउडर। और इस मिल्क पाउडर को हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और साथ के साथ इसे चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने। तो इस तरह से मैंने ये सारा मिल्क पाउडर इसमें ऐड कर दिया है और अब हम इसे लो फ्लेम के ऊपर पकाएंगे और इसे लगातार इस तरह से चलाते जाना है हमें ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने और तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो मिक्सचर है ना ये पैन को छोड़ना ना शुरू कर दे। तो लो फ्लेम के ऊपर मैंने इसे तकरीबन पाँच मिनट तक पकाया और आप देख रहे हैं कि अब इसने अच्छे से पैन को छोड़ना शुरू कर दिया। तो बस हमें इसे इतना ही पकाना है और इसी के साथ हमारा ये instant khoya यानी कि मावा बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बोल में निकाल देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। तो चाहें तो आप इस तरह से instant khoya बना सकते हैं या फिर दूध को रिड्यूस करके भी आप उससे खोआ बना सकते हैं। उसके लिए आप एक बार मेरी मलाई रोल वाली रेसिपी चेक कर लीजिएगा, उसमें मैंने इसे दूध से बनाया है। और चाहें तो आप बाज़ार से खोआ लाकर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो खोआ है ये क्वांटिटी में दो सौ ग्राम है। तो अब हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं और तब तक हम अपनी केक की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए एक बोल में लेंगे आधा कप रिफाइंड ऑयल। कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, बस वो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला ना लीजिएगा, जैसे कि मस्टर्ड ऑयल। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही, घर की नॉर्मल ताज़ी दही यूज़ की है मैंने यहाँ। और साथ में मैं डाल रही हूँ एक कप पिसी हुई चीनी, नॉर्मल चीनी को ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करके यूज़ किया है। तो इन तीनों चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे तकरीबन तीस चालीस सेकेंड तक। तो मैंने इसे पूरे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें डालेंगे डेढ़ कप मैदा यानी कि तकरीबन दो सौ ग्राम। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से एक बार छान लेंगे। और अब हम इसे किसी स्पेचुला या चम्मच से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हल्के हल्के हाथों से हम इसे कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स करेंगे। और ध्यान रखिए कि इसे हल्के हाथों से मिक्स करिएगा और इस मिक्सचर को हमें ओवर मिक्स बिल्कुल नहीं करना है। और इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे खोआ। तो जितना खोआ हमने बनाया था उसमें से मैंने यहाँ एक सौ पच्चीस ग्राम खोआ यूज़ किया है। और क्योंकि ये खोआ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था तो मैंने इसे हाथ से ही क्रम्बल कर लिया है। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर। और इन दोनों चीज़ों को अब हम अपने इस बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिए कि कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें।
तो इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो एक चौथाई कप दूध लिया मैंने यहाँ और इसे हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और इसका एक बैटर बना लेंगे। और ये जो mawa cake है इसका जो बैटर है ये हम थोड़ा सा थिक रखेंगे, क्योंकि जो खोआ यानी कि मावा हमने यूज़ किया है उसके अपना मॉइस्चर काफ़ी है, तो इसलिए हम इसका जो बैटर है ये हल्का सा थिक रखेंगे। तो मैंने यहाँ एक चौथाई कप दूध यूज़ किया है और आप देख रहे हैं हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी। तो बिल्कुल इस तरह का हल्का सा थिक बैटर बनाना है, बहुत ज़्यादा फ्लोई कंसिस्टेंसी नहीं है इसकी, हल्का सा ये थिक है, तो बिल्कुल ऐसा बैटर बनाना है हमें। तो बैटर अब हमारा तैयार है। अब हम अपने मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए कढ़ाई ली है मैंने यहाँ और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, नॉर्मल खाने वाला नमक है ये। और इसके ऊपर अब हम एक स्टैंड रख देंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप कोई प्लेट या कटोरी को उल्टा करके भी रख सकते हैं। और इसे ऊपर से कवर करके मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक गर्म होने देंगे। और Oven में बनाने के लिए आप अपने Oven को प्री हीट कर लीजिए 180 डिग्री पर तकरीबन 10 मिनट के लिए। और एक तरफ हम अपने मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ सिलिकॉन मोल्ड लिए हैं, आप चाहें तो एल्यूमिनियम वाले मोल्ड भी ले सकते हैं या फिर चाहें तो घर की नॉर्मल कटोरी ले लीजिए। इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके इसमें भी आप अपने बैटर को डाल के बेक कर सकते हैं। या फिर इस तरह से मफिन या कप केक्स बनाने की बजाय आप चाहें तो इसे पूरे बड़े वाले मोल्ड में डाल के नॉर्मल केक की तरह भी बना सकते हैं। और अब हम अपने इस मोल्ड में लगा रहे हैं ये पेपर कप्स। तो इस तरह से ये पेपर लाइनर्स मिल जाते हैं आपको मार्केट में, बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। ये लगा देंगे हम इसमें। और अब हम अपने इस मोल्ड में डाल देंगे अपना ये तैयार किया हुआ बैटर। तो उसके लिए मैं ये स्कूप यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल करछी या चम्मच से फिल कर सकते हैं इसे। और पूरा ऊपर तक नहीं भरेंगे, तकरीबन टू थर्ड तक फिल करना है। तो इस तरह से इसे फिल करने के बाद हल्का सा टैप करेंगे। और अब इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल रही हूँ मैं। ये वैसे बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। तो इस तरह से थोड़े से ये ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद अब हमारा ये मोल्ड बिल्कुल तैयार है। और इधर ये कढ़ाई भी अब काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है, काफ़ी अच्छी हीट आ रही है इसमें से। तो अब हम केयरफुली इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढककर हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 20 से 25 मिनट तक। एक बार आप 15 मिनट के बाद इसे एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो चाहें तो आप इसे इस तरह से कढ़ाई में बना सकते हैं या फिर आप इसे Oven में भी बेक कर सकते हैं। तो उसके लिए एक रैक के ऊपर रख रही हूँ मैं अपने इस मोल्ड को। और अब हम इसे एक प्री हीटेड Oven में रख देंगे और इसे हम बेक करेंगे 180 डिग्री यानी कि 180 डिग्री पर तकरीबन 15 से 20 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो जब तक हमारे ये कपकेक्स बेक हो रहे हैं तब तक हम अपनी rabri को भी तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए एक पैन में मैंने यहाँ लिया है 1 लीटर दूध। इस दूध को हम हाई फ्लेम के ऊपर उबाल आने देंगे। तो दूध में अब उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ 3 बड़े चम्मच चीनी। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इसे थोड़ा मिक्स करेंगे और साथ ही में मैं इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल रही हूँ। तो इसे हल्का सा मिक्स करेंगे और अब हम अपने इस दूध को मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे। तब तक पकाना है इसे हमें जब तक कि जो दूध है ये 1/4 ना रह जाए अपने ओरिजिनल वॉल्यूम में। और इसे पकाते हुए लगातार चलाते रहेंगे और नीचे तक चलाएंगे दूध को ताकि जो दूध है वो तले पर ना चिपके। और साइड्स पे जितनी भी मलाई आती जाएगी उसे वापस से इस तरह से स्क्रेप करके दूध में ही डालते जाएंगे। तो बस इस तरह से हम इसे रिड्यूस कर लेंगे।
तो थोड़ी देर तक इसे रिड्यूस करने के बाद अब ये जो दूध है ये वन फोर्थ रह गया अपने ओरिजिनल वॉल्यूम में। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे पहले रूम टेम्परेचर के ऊपर आने देंगे और फिर हम इसे फ्रिज में रख देंगे तकरीबन एक दो घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से ठंडी भी हो जाए और ये अच्छे से थिक हो जाएगी। और अब हम चलेंगे अपने कप केक्स की तरफ। तो इसे पकते हुए तकरीबन 25 मिनट हो गए हैं और आप देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं ये। और अंदर से भी इसे चेक कर लेंगे तो उसके लिए एक टूथपिक इंसर्ट करेंगे और आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो बस हमारे ये कपकेक्स बिल्कुल तैयार हैं। अब हम केयरफुली इसे निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे। और इधर ये जो कपकेक्स हमने Oven में बेक होने के लिए रखे थे, इसे बेक होते हुए पूरे 20 मिनट हो गए हैं। इसे भी अब हम एक बार चेक कर लेंगे। तो टूथपिक बिल्कुल क्लियर आ रही है, यानी कि हमारे ये वाले कपकेक्स भी बहुत ही अच्छे से बेक हो गए हैं। तो बस अब हम इसे भी थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे।
तो थोड़ी देर के बाद अब ये थोड़े ठंडे हो गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको कढ़ाई वाले मफ़िन्स यानी कि कपकेक्स चेक कराती हूँ कि ये अंदर से कैसे बने हैं। तो आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा कलर आया है इसके ऊपर और ये जो कपकेक्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम स्पॉन्जी बने हैं और इन्हें आप इसी तरह से सर्व कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऐसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं। और एक बार हम अपने Oven वाले मफ़िन्स को भी चेक कर लेंगे। तो ये वाले जो मफ़िन्स हैं ये भी उतने ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं। तो चाहे तो आप इसे नॉर्मल Oven में बनाइए या फिर आप इसे कढ़ाई में बना सकते हैं। तो दोनों तरीके से ही ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी बनते हैं।
तो अब हम इसे एक प्लेट में रखेंगे और इधर हमने ये जो rabri बनाई थी अब ये भी काफ़ी अच्छे से थिक हो गई है और थोड़ी ठंडी भी है ये। तो अब हम इस rabri को रख देंगे अपने इस मफ़िन यानी कि कप केक के ऊपर। तो इस तरह से काफ़ी सारी rabri लगा देंगे और इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता और थोड़े से केसर के स्ट्रैंड्स। तो बस इसी के साथ हमारा ये mawa malai cake तैयार है। आपने देखा कि कितना आसान है इसे बनाना। इसमें जो rabri है इसे आप एक दिन पहले भी बनाकर रख सकते हैं और चाहे तो इन मफ़िन्स को आप बिना rabri के भी सर्व कर सकते हैं, ये तब भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।